दुलहन का अभूशन आम तोर पर सोने या चांदी का होता है और यह विभिन्न प्रकार के डिजाइन और स्टाइल में तयार किया जाता है। इसके निर्मान की प्रक्रिया में निम्नलिखित चरण शामिल होते हैं। डिजाइन तय करना सबसे बहले दुलहन की अभूशन का डिजाइन तय किया जाता है। यह डिजाइन व्यक्तिगत पसंद, फैशन ट्रेंड्स और पारंपरिक मान्यताओं के आधार पर होता है। धातु का चयन, सोना, चांदी या प्लैटिनम जैसी धातुओं का चयन किया जाता है। दुलहन के अभूशन में आमतोर पर सोने का उपयोग होता है। मॉडल बनाना, डिजाइन के अनुसार एक प्रारंभिक मॉडल तयार किया जाता है। जिसे वानिक जिक परीक्षन या कस्टमर की स्विक्रिती के लिए पेश किया जाता है। धातु की तयारी, चयनित धातु को पिखला कर और ठोस रूप में ढाल कर आवश्यक आकार में तयार किया जाता है। कटिंग और ज्वेलरी का निर्मार धातु के टुकणों को कट करके आकार देकर और जोड कर आभूशन बनाया जाता है। इसमें छोटे-छोटे पत्थर या रत्न भी जोड़े जा सकते हैं। तयार आभूशन की चमक और पूलिशिंग की जाती है ताकि इसका अंतिम रूप सुन्दर और आकरशक हो। गुणवत्ता जाच अंतिम जाच की जाती है ताकि आभूशन में कोई खामी न हो और यह तयार मानकों के अनुसार हो। इस प्रकार दुलहन के आभूशन को हर चरण में ध्यान पूर्वक तयार किया जाता है ताकि यह विशेश अवसर पर शानदार दिखे।